हेलो फ्रेंड्स, क्लास टेंथ के NEET J double E foundation course में हमारा चैप्टर चल रहा है कार्बन एंड इट्स कंपाउंड्स, जिसके ट्वेल्थ लेक्चर में हम देखने वाले हैं केमिकल प्रॉपर्टीज ऑफ अल्कोहल्स। तो फ्रेंड्स, पिछले सेशन में भी हमने कुछ केमिकल प्रॉपर्टीज देखी थी जिसमें हमने ऑक्सीडेशन और कंबशन रिएक्शन देखी थी। तो फ्रेंड्स, बेसिकली ऑक्सीडेशन और कंबशन रिएक्शन में क्या डिफरेंस होता है इसके बारे में थोड़ा सा कंफ्यूजन था, तो मैं फिर से एक बार उसे रिवाइज कर देता हूँ। तो दोस्तों, ऑक्सीडेशन जो होता है उसमें हम ऑक्सीजन ग्रुप को इंट्रोड्यूस करते हैं और कंबशन में जितने भी हाइड्रोकार्बन्स में कार्बन है और हाइड्रोजन है उनका हम कंप्लीट कन्वर्जन करते हैं CO2 और H2O में, CO2 and H2O में कन्वर्जन करवाते हैं। लेकिन in this case we are not converting all the carbons and hydrogens into CO2 and H2O. Here we are just introducing oxygen into given hydrocarbon. और उसका एग्जाम्पल हमने इथेनॉल का देखा था। इथेनॉल का जब हम कंबशन करते हैं तो इसके पूरे कार्बन बनेंगे CO2 और वाटर और हीट एंड लाइट इसमें प्रोड्यूस होगी। और मीथेन का जब हम कंबशन करेंगे तो इसके भी पूरे कार्बन और हाइड्रोजन CO2 water में कन्वर्ट होके हीट एंड लाइट उसमें से निकलेगी। और जब हम अल्कोहल का ऑक्सीडेशन करते हैं तो हमें मिलेगा एसिटिक एसिड एंड वाटर, इसमें CO2 नहीं बनेगा। तो फ्रेंड्स, ये जो रिएक्शन होती है ना ऑक्सीडेशन की, तो ऑक्सीडेशन की रिएक्शन करवाने के लिए हमें ऑक्सीजन की ज़रूरत होगी, नेसेंट ऑक्सीजन की। ये एटमॉस्फेरिक वाला ऑक्सीजन नहीं चलेगा इधर। ये जो रिएक्शन मिक्सचर रहता है उसी में हमें ऑक्सीजन जनरेट करवाना पड़ता है। और ये ऑक्सीजन जो जनरेट करता है यानी ऑक्सीडेशन में हेल्प करता है वो होता है ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। वो कौन होता है? ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। वो होता है ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, ऑक्सीडेशन को करवाने वाला। तो ऑक्सीडेशन को करवाने वाले कौन है? के एम एन ओ फोर और K two C R two O seven भी कर सकता है। लेकिन के एम एन ओ फोर जो है यानी पोटेशियम परमैंगनेट कैसा रहना चाहिए? अल्कलाइन रहना चाहिए। ये जो है ये अल्कलाइन रहना चाहिए और ये acidified K two C R two O seven रहना चाहिए। के एम एन ओ फोर अगर यूज़ किया है तो वो अल्कलाइन रहना चाहिए। नीचे रिएक्शन में भी दिया है देखो, अल्कलाइन एसिडिफाइड। और इसको लेके जब हम अल्कोहल को in presence of alkaline K M N O four heat करते हैं तो हमें मिल जाता है एसिटिक एसिड। इसी को हम क्या कहेंगे? इथेनॉइक एसिड। इसका नॉमेनक्लेचर I U P S C वाला क्या होगा? कितने कार्बन है? दो कार्बन। तो रूट वर्ड क्या होगा? इथ। सैचुरेटेड है इथेन, इथेन और आगे आता है ऑइक एसिड। सी ओ एच के लिए क्या आता है? ऑइक एसिड। तो ये ई क्या हो जाएगा? ड्रॉप हो जाएगा। तो ये नॉमेनक्लेचर क्या होगा?
इथेनॉइक एसिड, क्योंकि ये ओ से स्टार्ट हो रहा है तो ये ई क्या हो जाएगा, ड्रॉप हो जाएगा। यानी ये जो सेकेंडरी सफिक्स है ए ई आई ओ यू से अगर शुरू होता है तो इधर वाले ये प्राइमरी सफिक्स के ई को हमें ड्रॉप करना है। तो ये बन गया इथेनॉइक एसिड, इसी को हम कहते हैं एसिटिक एसिड, इसका कॉमन नाम है। तो दोस्तों ये थी ऑक्सीडेशन रिएक्शन ऑफ अल्कोहल्स। हम देख रहे हैं अल्कोहल्स के केमिकल प्रॉपर्टीज। तो अगली एक बेहद ही इंपॉर्टेंट रिएक्शन देखने वाले हैं हम, reaction of alcohol with sodium metal. उसके पहले ये देखो दोस्तों, ऑक्सीडेशन और कंबशन में का मोटा मोटी डिफरेंस समझने के लिए मैंने दो एनालॉजीज दी थी। तो एक थी फ्रेंड्स, जब कोई सर्जन अपनी सर्जरी में इस्तेमाल करता है इन इंस्ट्रूमेंट्स का, तो इसके साथ भी वो पर्सन के बॉडी में कुछ कट्स करता है। और अगर कोई क्रिमिनल किसी का किलिंग करने के लिए इसका यूज़ करता है तो ये भी इसके बॉडी में कट करता है। तो इन दोनों में कुछ डिफरेंस है या नहीं? तो यही डिफरेंस है ऑक्सीडेशन में और कंबशन में। कम ऑक्सीडेशन क्या होता है? कंट्रोल्ड कंबशन होता है। Oxidation is nothing but controlled combustion, लेकिन कंबशन ऑक्सीडेशन नहीं है दोस्तों। ऑक्सीडेशन इज कंट्रोल्ड कंबशन, लेकिन कंबशन ऑक्सीडेशन नहीं है। तो कंबशन जो है वो अनकंट्रोल्ड होता है, इसमें पूरे के पूरे कार्बन को हम जला देते हैं, पूरे जितने भी दिए हुए हाइड्रोकार्बन, कार्बन और हाइड्रोजन है, उसका पूरा का पूरा हम conversion CO2 and H2O में कर देते हैं। I hope this difference between oxidation and combustion is clear to everyone. Oxidation and combustion में का डिफरेंस सभी को क्लियर हुआ है। If it is clear to everyone say yes in chat box. If it is clear to everyone say yes in chat box. Shivansh, Aditya, Satvik, Rishi, Apoorva, I hope it is clear to everyone. चलो अगली रिएक्शन देखते हैं। तो देखो दोस्तों, इथेनॉल का जब हम रिएक्शन करते हैं सोडियम मेटल के साथ, तो हम क्या करेंगे, रिएक्शन किस तरह से होती है उसी का एक्सपेरिमेंटल सेटअप देखेंगे। ये एक स्टैंड है, आयन स्टैंड, इसको हमने ये एक टेस्ट ट्यूब लगा दी है, इसमें हमने ले लिया अल्कोहल यानी इथेनॉल। कौन सा अल्कोहल लिया है हमने? इथेनॉल हमने ले लिया है इधर इथेनॉल। इसमें इथेनॉल लेने के बाद हम क्या करेंगे, सोडियम मेटल डालेंगे इसमें। सोडियम मेटल कैसा रहता है दोस्तों, वो एटमॉस्फेयर में रहेंगे तो रखेंगे तो वो हाइग्रोस्कोपिक रहता है, वो जल जाता है, उसका ब्लास्ट होता है। अगर आप किसी वॉश बेसिन में सोडियम का मेटल डालोगे तो उधर फट से वो बम की तरह जलना शुरू कर देगा। तो दोस्तों इसीलिए इसे हम केरोसिन में रखते हैं, सोडियम को जो है हम केरोसिन में रखते हैं। तो थोड़ा सा सोडियम लेके हमने डाल दिया इस अल्कोहल में, सोडियम के पीसेस हमने इसमें डाल दिए।
ओके, तो इसमें डालने के बाद होता क्या है दोस्तों, ये जो अल्कोहल है इस सोडियम के साथ रिएक्ट करने के बाद निकलती है हाइड्रोजन गैस। तो हम क्या करेंगे, इस गैस को ऊपर एक, इस टेस्ट ट्यूब के ऊपर एक टेस्ट ट्यूब रख देंगे और इसमें इस हाइड्रोजन गैस को हम कलेक्ट कर देंगे। इसमें हम क्या करेंगे, हाइड्रोजन गैस को हम कलेक्ट करेंगे। तो अभी देखो दोस्तों कि मान लो कोई रिएक्शन हमने कैरी आउट की है और उसमें इथेनॉल है या नहीं हमें चेक करना है, तो हमने उसमें सोडियम मेटल डाल दिया, तो अभी उसमें हाइड्रोजन निकला या नहीं निकला वो कैसे समझेगा। तो इस ये जो ऊपर की टेस्ट ट्यूब है उसे बाजू में ले लो और इस टेस्ट ट्यूब के नीचे एक जलती हुई छोटी सी स्टिक रख दो। तो ये जैसे ही हम इस जलती हुई स्टिक को इधर रखेंगे तो इधर हाइड्रोजन गैस जो इस टेस्ट ट्यूब में है, पॉप साउंड, पट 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 ऐसे साउंड के साथ ये जलती हुई नजर आएगी हमें। इधर जो हाइड्रोजन गैस है, इधर की हाइड्रोजन गैस इस जलती हुई स्टिक की वजह से इसमें की हाइड्रोजन गैस बर्न होना शुरू करेगी और कैसे पॉप साउंड देगी ये, यानी this is the indication of presence of hydrogen gas in the given test tube. Important note है दोस्तों, if this if this the gas inside the test tube starts burning with a pop-up sound, with pop sound, that is the indication of presence of hydrogen gas inside the test tube, and in turn this is the indication of presence of alcohol in the given sample. यानी ये अल्कोहल की एक कैरेक्टरिस्टिक टेस्ट बन सकती है। This can be used as test for ethanol in laboratory. Okay friends, तो एग्जैक्टली रिएक्शन क्या होती है? Alcohol reacts with sodium gives sodium ethoxide. इसे हम क्या कहते हैं दोस्तों? सोडियम इथॉक्साइड। इधर वाला हाइड्रोजन निकल जाएगा, इधर Na अटैच हो जाएगा, C two H five O, O और H में भी एक बॉन्ड है, तो इस तरह से ये H इधर ब्रेक होगा और इधर आके जुड़ेगा कौन? Na, C two H five O N A. इस तरह से सोडियम इथॉक्साइड बनेगा और हाइड्रोजन गैस रिलीज होने वाली है। जब भी रिएक्शन में इस तरह से हाइड्रोजन रिलीज होता है, इस तरह से एरो दिखाना है। ओके फ्रेंड्स, चलो let's move on to the next reaction, dehydration of alcohols. तो दोस्तों जैसे ऑक्सीडेशन हुआ था ऑक्सीडाइजिंग एजेंट के प्रेजेंस में, उसी तरह से डिहाइड्रेशन भी होगा डिहाइड्रेटिंग एजेंट के प्रेजेंस में। डिहाइड्रेशन क्या होता है? डिहाइड्रेशन यानी removal of water molecule from the given compound, removal of water molecule. तो ये जो डिहाइड्रेशन होता है वो किसके प्रेजेंस में होने वाला है? डिहाइड्रेटिंग एजेंट, ये होने वाला है डिहाइड्रेटिंग एजेंट। और इधर कौन है? कॉन्सेंट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड जो है हम डिहाइड्रेटिंग एजेंट के तौर पर हम यूज करने वाले हैं। तो जब ये alcohol C H three C H two O H, जब हम इसे 170 डिग्री तक हीट करते हैं in presence of concentrated H two S O four, तो क्या होता है दोस्तों, एच टू ओ मॉलिक्यूल इन ये ओ एच ग्रुप से एक एच निकलेगा, ओ एच निकलेगा और इधर से एक एच निकलेगा। इसे मैं कुछ इस तरह से लिख देता हूं तो ज़्यादा आपको क्लियर होगा। सी एच थ्री को मैं सी एच टू और नीचे एक एच लिखूंगा और C H two O H का ओ एच को नीचे लिखूंगा। तो ये जो इधर एच टू ओ है इस तरह से एच और ओ एच ये इधर से रिमूव होगा और हमें मिलेगा C H two double bond C H two plus water. यानी सैचुरेटेड कंपाउंड से हमने बना दिया अनसैचुरेटेड कंपाउंड, और ये हुआ है किसके प्रेजेंस में? Concentrated H two S O four के प्रेजेंस में। और यही रिएक्शन है dehydration reaction. I hope this is clear to everyone, make note of this. तो अभी तक हमने दो रिएक्शंस, इंपॉर्टेंट रिएक्शंस देखे हैं, dehydration of alcohol and reaction of alcohol with sodium metal. If all part up to this point is clear, say yes in chat box. चलो फ्रेंड्स, शिवांश, ऋषि, नेक्स्ट रिएक्शन की ओर हम बढ़ेंगे। Next is again wonderful reaction and very very important reaction. आपके NEET J double E eleven twelfth अभी आगे की जर्नी में ये तीन चार साल आपकी ये फ्रेंड बनने वाली रिएक्शन है जिसका नाम है ईस्टरिफिकेशन रिएक्शन। तो ये रिएक्शन क्या होती है दोस्तों? Ethanol reacts with ethanoic acid on mild heating. यानी ये तो मैंने एक स्पेसिफिक एग्जाम्पल लिया है इथेनॉल का और इथेनॉइक एसिड का, वेर एज आप ये इसको जनरलाइज फॉर्म में भी लिख सकते हो। Esterification is the reaction of alcohol and acid. Alcohol reacts with acid On mild heating in the presence of few drops of concentrated sulfuric acid to give ester. Mild heating देना है हमें। अभी आप इधर एक बीकर देख रहे होंगे, जब भी हमें माइल्ड हीटिंग देना है ना दोस्तों, तो डायरेक्टली हीट नहीं करने का कभी भी। जब हम माइल्ड हीटिंग लेते हैं, देते हैं, तो सैंपल को हम लेंगे टेस्ट ट्यूब में, और उस टेस्ट ट्यूब को हम किसमें रखते हैं, वाटर बाथ में। वाटर बाथ यानी क्या होता है, एक ऐसा बीकर जिसमें हम लेते हैं पानी और इसके नीचे हम फ्लेम लगाएँगे, इसके नीचे हम फ्लेम लगाएँगे और ये पानी जब गर्म होगा तो इसमें हम डालेंगे टेस्ट ट्यूब को, इसमें हम डालेंगे टेस्ट ट्यूब को। टेस्ट ट्यूब में हमारे रहेगा रिएक्शन मिक्सचर। और ऐसे सेटअप को हम क्या कहते हैं, इसे कहते हैं हम वाटर बाथ। ओके दोस्तों, तो देखो क्या लिया है, लिखा है, ethanol reacts with ethanoic acid on mild heating in the presence of few drops of concentrated sulphuric acid to form a sweet smelling compound ethyl ethanoate. This compound belongs to ester family which is a separate group of organic compounds. तो रिएक्शन लिख देता हूं आपके लिए मैं, इथेनॉल की रिएक्शन कर दी हमने इथेनॉइक एसिड के साथ में, तो हमें मिलने वाला है in presence of concentrated H two S O four, mild heating करना है तो हमें क्या मिलेगा, C H three C O O C two H five. इसे जनरलाइज फॉर्म में अगर लिखना है तो मैं कैसे लिखूंगा, ये देखो दोस्तों, जनरलाइज फॉर्म में मैं लिखता हूँ इसे R C O O H की रिएक्शन कर रहे हैं हम अल्कोहल के साथ, तो ये आर, ये आर सेम भी हो सकते हैं, अलग भी हो सकते हैं। तो मैं आर, अल्कोहल के आर को, अल्काइल ग्रुप को मैं आर डैश से रिप्रेजेंट करूंगा। R may be equal to R dash, R and R dash may be same. तो इसकी रिएक्शन जब होती है in presence of concentrated H two S O four, mild heat करने के बाद हमें मिलेगा R C O O R dash. ध्यान देना दोस्तों, इस ओ को लग के जो अल्काइल ग्रुप आने वाला है ये किधर से आने वाला है, ये आने वाला है अल्कोहल से, और इधर वाला आर जो ग्रुप है वो आने वाला है एसिड से। ओके दोस्तों, तो रिएक्शन देखो दोस्तों, इस तरह से ये रिएक्शन होती है। और एक बात ध्यान रखना दोस्तों, ये इसका रिएक्शन सेटअप दिखा दिया है मैंने आपको ईस्टरिफिकेशन माइल्ड हीटिंग के लिए। इस टेस्ट ट्यूब में क्या क्या है फिर, acetic acid, ethanol and few drops of concentrated H two S O four. इसे हमने वाटर बाथ पे रखा है। ये जो रिएक्शन है ना रिवर्सिबल है दोस्तों। हम अगर, अ, डाइल्यूट एच सी एल के प्रेजेंस में, डाइल्यूट एच सी एल में अगर ईस्टर को लेके उसमें ऐड करके वाटर अगर हीट करते हैं ऑन माइल्ड हीटिंग, तो अब हमें अल्कोहल और एसिड बैक मिल जाता है। ये रिवर्सिबल रिएक्शन है। और ये रिवर्स डायरेक्शन में जो रिएक्शन होती है उसे हम कहते हैं हाइड्रोलिसिस। उसे हम क्या कहते हैं, हाइड्रोलिसिस। वाटर ऐड होता है तो हाइड्रोलिसिस, वाटर रिमूव होता है तो डिहाइड्रेशन। तो इस तरह से इस रिएक्शन को रिप्रेजेंट कर सकते हैं। यानी अल्को कार्बोक्सिलिक एसिड और अल्कोहल को रिएक्ट करके हम ईस्टर को भी पा सकते हैं और ईस्टर का हाइड्रोलिसिस करके डाइल्यूट एसिड में अल्कोहल और कार्बोक्सिलिक एसिड को भी वापस पा सकते हैं। तो देखो दोस्तों, ये बात हमेशा याद रखो, इस रिएक्शन में जो ईस्टर बनने वाला है, जो ईस्टर बनने वाला है, ईस्टर का फॉर्मूला क्या होता है, R C O O R dash. तो ये जो ईस्टर बनने वाला है ना, तो इसमें का ये जो ग्रुप है ओ को लग के आर डैश, ये आता है अल्कोहल से। वो कहाँ से आने वाला है, अल्कोहल से, R C O O R dash. ये याद क्यों रखना है, क्योंकि आपको क्वेश्चन आ सकता है कि इथाइल इथेनोइड बना है या मिथाइल इथेनोइड बना है या प्रोपाइल इथेनोइड बना है, तो ये कौन से अल्कोहल और कौन से कार्बोक्सिलिक एसिड से बन सकता है, ऐसे क्वेश्चंस आपको आ सकते हैं। ये रिएक्शन को इंपॉर्टेंट करके लिखना, इसे बार-बार रिवाइज करना है आपको, बेहद ही इंपॉर्टेंट रिएक्शन है। ओके दोस्तों, तो इन तीन इंपॉर्टेंट रिएक्शन के साथ esterification, reaction of alcohol with sodium metal and dehydration of alcohol, ये तीन रिएक्शन आज हमने देखी। तीनों के तीनों बेहद ही इंपॉर्टेंट रिएक्शंस थी। इसी के साथ हमारे केमिकल प्रॉपर्टीज ऑफ अल्कोहल समाप्त होते हैं और अगले सेशन से हम शुरू करेंगे केमिकल प्रॉपर्टीज ऑफ एसिड्स।
यानी C H three C O O H, C H three C H two C O O H, इनके केमिकल रिएक्शंस हम देखेंगे। उसके बाद में सोप्स एंड डिटर्जेंट्स क्या होते हैं, उसके बाद में फ्यू एमसीक्यूज इंपॉर्टेंट, और we will end up with the chapter. Okay friends, thank you, thanks a lot. हंसते रहे, मुस्कुराते रहे और पढ़ते रहे।